हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में दो डिफरेंट एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पे रेंज का रेशियो पूछा गया है। तो चलो हम लोग रेंज का रेशियो निकालते हैं। सबसे पहली बात, रेंज निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है U square sine two theta by G. तो पहले रेंज के लिए क्या होगा equation, R one is equal to U square sine two theta होता है। तो थीटा के जगह पे आप क्या पुट करोगे, 45 डिग्री माइनस थीटा, है ना। अब बाय क्या करोगे जी, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लो। उसी तरह से दूसरे रेंज के लिए इक्वेशन लिखो आप, यू स्क्वायर और sine two into forty five degree plus theta, है ना। अब बाय कर दो जी, ये हो गया। अब दोनों ही इक्वेशन को डिवाइड कर दो ताकि आपका R one by R two आ जाए। तो दोनों को डिवाइड कर दिया हमने, तो क्या हुआ फाइनल आपका जो इक्वेशन क्या निकल के आएगा, साइन टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या हो जाएगा 90 डिग्री माइनस टू थीटा और डिवाइडेड बाय में क्या हो जाएगा sine 90 degree plus two theta, है ना। और यहाँ पे ट्रिगोनोमेट्री का फॉर्मूला लगाओगे तो ये क्या आएगा, कोस टू थीटा आएगा और नीचे वाला भी क्या आएगा, कोस टू थीटा आएगा। कट गया तो ये क्या आ गया, वन बाय वन। वैसे आप अगर एक और मेथड जानो कि दोनों एंगल का सम यहाँ पे क्या है, तो 45 डिग्री माइनस थीटा और 45 डिग्री प्लस थीटा का सम क्या होगा, तो 90 डिग्री आएगा। तो यानी कि दोनों एंगल कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, तो रेंज इक्वल होता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल पे। तो वैसे भी हम लोग पहले भी कर सकते थे वन बाय वन, लेकिन मैं जनरल क्वेश्चन करने के लिए रेगुलर मेथड से आपको इसको सॉल्व करके दिखाया। आशा कर रहा हूं कि आपको अच्छा लगा होगा हमारा सॉल्यूशन। Thank you.